ICICI Bank और KotakmahindraBank दोनों ही बहुत अच्छे बैंक हैं, दोनों ही बहुत बेहतर सर्विसेज प्रोवाइड कराते हैं। अभी मेरे पास में दो ईमेल्स कुछ ऐसे आए जो कि एक तो ICICI Bank को लेकर के है और दूसरा kotakmahindrabank को लेकर के है। ICICI Bank के एक यूजर हैं जो कि ICICI Bank का क्रेडिट कार्ड पिछले दो तीन साल से लगातार यूज कर रहे हैं। उनके पास में पैसा नहीं था तो उन्होंने इसका बिल वगैरह पे नहीं किया, लेकिन जैसे ही उनके पास में पैसा आया उन्होंने बिल पे कर दिया। बिल पे करने के बाद भी recovery agent घर पे आ रहे हैं, एक नहीं दो नहीं चार चार recovery agent घर पे आ रहे हैं। व्यक्ति के मन में ये क्वेश्चन आ गया कि उसको करना क्या चाहिए। उसने यूट्यूब पर सर्च किया, उसे ऐसी कोई खास वीडियो नहीं मिली जिसमें कि ऐसा बताया गया हो। उसको हमारा चैनल मिला और उसने हमें ईमेल किया। फिर दूसरा एक हमारा सब्सक्राइबर है जिसने KotakmahindraBank से लोन लिया था, कंटिन्यू ईएमआई की पेमेंट कर रहा था, लेकिन पैसे नहीं थे तो ईएमआई का पेमेंट नहीं कर पाया। पैसे देने के बाद भी recovery agent घर पे आ रहे हैं। व्यक्ति बहुत ज़्यादा टेंशन में है, उसको समझ नहीं आ रहा उसको क्या करना चाहिए। देखिए दोस्तों, आप दोनों ही इन बैंकों को जानते होंगे, दोनों ही काफ़ी अच्छे खासे बैंक हैं, काफ़ी बड़े बैंक हैं, इनकी सर्विसेज ए वन है जैसा कि मैंने आपको बताया। अगर आपने कोई क्रेडिट कार्ड लिया है ICICI Bank का और आप उसका पेमेंट कर चुके हैं, फिर भी recovery agent घर पे आ रहे हैं, तो देखिए आपके साथ में ये समस्या है, आपके जो कार्ड की पेमेंट है वो अपडेट नहीं हुई है। ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, फोन पे के थ्रू पेमेंट कर देते हैं क्रेडिट कार्ड की ICICI Bank की, या फिर अमेजोन पे के थ्रू भी पेमेंट कर देते हैं और कुछ पेटीएम के थ्रू भी पेमेंट करते हैं। जो व्यक्ति ICICI Bank की पेटीएम या फिर जो ये आपका अमेजोन पे है, इसके थ्रू पैसा पे करते हैं और फोन पे के पैसे पे करते हैं थ्रू, तो पैसा पहुंच तो जाता है बैंक के पास में, लेकिन वो छह दिन कम से कम लेता है, तीन से छह दिन लेता है पैसा पहुंचने में, ठीक। और बहुत से केसेस में ये भी देखना गया है, अगर आईसीआईसीआई ऐप की मोबाइल ऐप के जरिए हम पेमेंट करते हैं तब भी पैसा लेट पहुंचता है, तीन से चार दिन तो लग ही जाते हैं। अब इस केस में आपको क्या करना चाहिए, आपको पेमेंट की रिसिप्ट रखनी चाहिए और ICICI Bank का जो कस्टमर केयर है उनसे पहले तो बात करनी चाहिए। कस्टमर केयर का जो हेल्पलाइन नंबर है मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपडेट कर दूंगा, जिस पे आप अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं अगर ऐसा इशू आपके साथ में होता है। ठीक है दोस्तों, ICICI Bank का मैं आपको बता रहा हूं। और अगर ये इशू आपका शॉर्ट आउट ना हो तो इसके लिए आप ट्विटर का भी सहारा ले सकते हैं, यहाँ पर काफ़ी अच्छे तरीके से हेल्प हो जाएगी। ट्विटर अब एक्स हो गया है तो आपको एक्स पर जाना है और ICICI Bank को सर्च करना है, ICICI Bank केयर को, और टैग करके अपना इशू भेज देना है। ये समस्या ICICI Bank को लेकर के मैंने ट्विटर पे भी देखी, एक व्यक्ति का देखिएगा वो भी बता रहा है पैसा पेमेंट करने के बाद भी कलेक्शन एजेंट परेशान कर रहे हैं, कॉल कर रहे हैं, हरास कर रहे हैं, आप देख पा रहे हो साइड में। यह समस्या उनके साथ में भी बनी हुई है। अब कोटक के लिए भी क्या करें, देखिए कोटक का भी यही प्रोसीजर है। आप कोटक के कस्टमर केयर पे बताएं कॉल करके और उनको कहें कि भाई ऐसे ऐसे पेमेंट हम लोगों ने कर दी है लेकिन पेमेंट अपडेट आप लोगों ने नहीं की है और ये समस्या हो रही है, पेमेंट की रिसिप्ट वगैरह लेंगे, वो प्रॉब्लम आपकी शॉर्ट आउट कर देंगे। एक्स का भी आप उपयोग कर सकते हैं। अब देखिए आप चाहते हैं कि आपकी पेमेंट इमीडिएटली जाए, मैं किसी का कोई प्रमोशन नहीं कर रहा हूं, कोई प्रसार प्रचार नहीं कर रहा हूं, लेकिन जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है, अगर क्रेडिट के थ्रू पेमेंट हम करते हैं किसी भी क्रेडिट कार्ड की तो विद इन टेन मिनट्स के अंदर ही पेमेंट अपडेट हो जाती है। ये मेरे देखने में आया। आप इस प्रोसीजर को भी फॉलो कर सकते हैं। तो ऐसी कोई घबराने वाली बात नहीं है आपको कि एजेंट घर पे आ रहे हैं, पेमेंट हो गया फिर भी कोई दिक्कत नहीं होगी। आप ये प्रोसीजर फॉलो करें, आपकी प्रॉब्लम शॉर्ट आउट हो जाएगी। आप ऐसे क्वेश्चन अक्सर करते हैं कि पैसा दे दिया फिर भी recovery agent घर पे आ रहे हैं, अब क्या करें, तो ये समस्या आपकी इस वीडियो के माध्यम से शॉर्ट आउट हो गई होगी। दोस्तों चाहे ICICI Bank हो चाहे कोई भी हो, आप लोगों ने ये भी बताया कि चार चार बंदे घर पे आ रहे हैं, ये पूरे तरीके से गलत है। आपका परमिशन के बगैर कोई बंदा नहीं आ सकता और आपको डरा नहीं सकता, आपको धमका नहीं सकता। आप चाहें तो उसके ऊपर पुलिस में भी शिकायत कर सकते हैं और बैंक और एनबीएफसी और आरबीआई के पास भी जा सकते हैं। आपकी समस्या का समाधान सौ प्रतिशत हो जाएगा। आशा करते हैं ये जो वीडियो है आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही है। अगर आप इस वीडियो को लाइक करना चाहते हैं तो लाइक कर सकते हैं, डिसलाइक करना चाहते हैं डिसलाइक भी कर सकते हैं, कोई सुझाव देना चाहते हैं कमेंट और ईमेल के जरिए दे सकते हैं। आपके सुझाव हमारे लिए बहुत ज़्यादा बहुमूल्य हैं। अगर आप हमारी पेड सर्विसेज लेना चाहते हैं तो आप हमें व्हाट्सअप के जरिए अपना कंसर्न बता सकते हैं। आप हमें व्हाट्सअप कीजिए, अपना नाम, अपना मोबाइल नंबर, जो आपका करंट इशू है, कोई रिकॉर्डिंग वगैरह है वो भी हम आपका एक अपॉइंटमेंट फिक्स कर देंगे और आपको उसी अपॉइंटमेंट जो हमारे द्वारा दिया गया है उसी डेट पर आपकी समस्या ऑन कॉल रिजॉल्व कर देंगे। इसके लिए आपको हमें छोटा सा चार्ज पे भी करना पड़ेगा। व्हाट्सएप नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो आपको हम नहीं दे पाएंगे, लेकिन आप नीचे देख पा रहे होंगे, आपको व्हाट्सएप नंबर हमारा शो कर रहा होगा। फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में। अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।